हेलो फ्रेंड नए ब्लॉग में आपका स्वागत है जैसी कि मैंने इस्टरडे के वीडियो में प्रेडिक्शन किया था कि मनाली में सोलंग वैली में सनोफॉल हो सकता है काफी हेवी सनोफॉल की संभावना है तो मैं हूँ अभी सोलंग वैली में और आज तारिक है 14 नवंबर 2022 तो जवरदस हेवी सनोफॉल हो रहा है मनाली के सोलंग वैली में मौर्निंग से स्टार्ट हो गई है काफी जाद सनोफ स्नोफॉल यहां पर और अभी शिर्फ दोपहर का टाइम है और लगबग एक फीट के आसपास यहां पर स्नोफॉल देखने को मिला है यहीं स्नोफॉल यहीं लगतार कंटिन्यू होते रहे साम तक पुसाइद यहां दो फीट से लेकर धाई फीट भी स्नोफॉल हो सकता है दिह हो भी करना हो फुल मस्ती आप यहां पर आकर कर सकते हैं सोलंग वैली में ही क्योंकि यहां पर टाइम से पहले ही स्नोफॉल हो गया है जहां पर देखा जाता था कि दिसंबर के सकंड विक में स्नोफॉल होता था मनाली के सोलंग वैली में लेकिन इस साल ऐसा हुआ है कि नहम फॉल खतम होगा रोड साफ होगी तो अटल टरनल खुलेगा तो साथ एक दो दिन के लिए तो अटल टरनल बंद हो चुका है आज है चौदर नमबर तो पीछे स्नो बाइक लगे हुई है तो स्नो बाइक में राइट करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं इस तरफ स्केटिंग की एक्टिविटी हो रही है और साथी साथ पारा ग्लाइडिंग की एक्टिविटी यहां पर स्टार्ट हो गई है तो बर्फ बारी तो लगतार हो ही रही है लेकिन स्नो फॉल कब होगा तो आज आज का सिर्फ प्रेडिक्सन है स्नो फॉल का उसके बाद कुछ दिना तक स्नो फ जनता है मौसम का प्रडिक्शन रहता है स्नोफॉल होने का तो स्नोफॉल होता है बहुत लोगों का रहता है अपडेट पूछते कि मैं इस डेट को आ रहा हूं स्नोफॉल होगा क्या तो ऐसा नहीं है यदि आपको पर्टेक्च लाइफ बर्फबारी देखनी है तो आप किये तो देफिनटली आपको सोलंग वैली विजिट करके स्नोफॉल देख सकते हैं और लक्की रहेंगे तो खुछकिस्मत रहेंगे तो अपने होटल में ही बैट कर आप देख सकते हैं स्नोफॉल वह भी लाइव इदा उदर जाने की भी ज़रुरत नहीं है यदि आप मनाल क्यारती आ रहे हैं और सोलंग वैली पी सोलंग वैली जाना जाता है तो स्पोर्ट श्रेक्टिविटी के लिए खासकर जब बरभ़ वारी होती है तो बरभभारी के समय पाराग्लाइडिंग नहीं होता है जोटा वाला best Ministries Math and the तो याक राइडिंग है तो याक राइडिंग पर गूम सकते हैं यहाँ पर वो भी 100 रुपया लेते हैं पांच मिनट गुमाएंगे आपको याक पर बैठा कर इधर उधर आप गूम सकते हैं उसके बाद यहाँ पर होर्स राइडिंग है तो होर्स राइडिंग भी कर सकते हैं याख रैडिंग के साथ ही साथ और उसके अलाबा यहाँ पर और एक एक एक्टिवीटी होती है जो लोग काफी जादा अड़्विंचरस एक्टिवीटी करना चाहते हैं तो यहाँ पर होता है एतिवी बाइक रैडिंग, ओफ नुर्दिंग में जो चलती है चाट चक्क्ये व साल है वह है बर बारी में खासकर जब इस तरह की लाइफ स्नो फॉल हो उसमें बर्फ बारी में खेलने का एक दूसरे के उपर वर्फ के गोले को मारने का और फ्रेंट के साथ है तो सोलंग वैली बिलकुल जन्नत की तरह है कस्मीर और स्षुजर्ड लेंड्स से कम नहीं है हर कोई खुश है यहाँ पर कोई चिंता नहीं कर रहा है कि बर्वारी हो रही है घूम रहे हैं बर्व पिगलेगी गीला हो जाएगा कपड़ा क्योंकि काफी दूर से आए घूमने के लिए और इसी चीज को देखने के लिए यह सब चीजे वो टीवी में देखते रहते हैं ले वे एक्टिविटी भी चालू है भी तुबए कर सकते हैं तो इस तरह से बहुत सारी मस्ती कर सकते हैं मनाली के सोलंग वेहली में और सुलंक के बात करें यहां आए कैसे तो श्कूटी और बाइक रिंट पढ़ ले और उससे आ सकते हैं यहाग के जो टेक्सी से आना और जो ना चाते हैं तो किराय सिर्みたい रोपीज में देना उसका ने जार उनिया खकांट से पहुंचा जा सकता है तो इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तभी जरूर से कर लें